कटनी की स्लीमनाबाद पुलिस ने अज्ञात नवयुवक के सनसनीखेज अंधे हत्याकांड का एक सप्ताह के भीतर खुलासा करते हुए चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। थाना स्लीमनाबाद में सूचना प्राप्त हुई थी कि घुघरी रोड की तलैया के पास मरघटाई में एक अज्ञात युवक अर्धनग्न अवस्था में पड़ा है। जब पास जाकर देखा गया तो यह लाश थी। मृतक की पहचान संदीप यादव तनय महेंद्र प्रताप यादव उम्र तीस वर्ष निवासी सलैया थाना असपुर देवसरा जाला प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के रूप में हुई, जो वर्तमान में जौनपुर में रहता था, जहां इसकी ऑटो पार्ट्स की दुकान थी जिसमें यह गाड़ी सुधारने का काम करता था। उक्त मृतक की हत्या में दीपक यादव तनय साहिबलाल यादव उम्र सत्ताईस साल निवासी इटेली थाना गौराबाद शाहपुर जिला जौनपुर को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने इसके बाद इसके तीन और साथी भी पकड़े, जिनमें एक नाबालिग भी है। पुलिस ने इस पूरे हत्याकांड का खुलासा कैसे किया, एस पी अभिजीत रंजन ने इसकी जानकारी दी।
मैं आपको बताना चाहूँगा कि दिनांक एक नवंबर को स्लीमनाबाद के घुघरी बाईपास के पास मरघट में एक युवक की अर्धनग्न खून से सनी हुई बॉडी हमें प्राप्त हुई थी, जिसकी पहचान उस समय तत्क्षण नहीं हो पाया था। आ, आगे चल के हमारे सभी पुलिस अधिकारी जब उन्होंने विवेचना इसकी करी है और इसके संबंध में वैज्ञानिक साक्ष्य जुटाए गए हैं, इसके पश्चात यह ज्ञात हुआ है कि मृतक युवक जौनपुर उत्तर प्रदेश का रहने वाला है, इसका नाम संदीप यादव है। और इसके उपरांत हम लोगों ने घटना की सभी कड़ियों को जोड़ना शुरू किया तो हमें यह ज्ञात हुआ कि मृतक और इस घटना को कारित करने वाले पांच आरोपी, उनमें से चार वो भी जौनपुर उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और एक आरोपी अभिषेक यादव वो घुघरी में हमारे थाना स्लीमनाबाद क्षेत्र में निवास करता है। सर्वप्रथम अभिषेक यादव को पुलिस ने हिरासत में लेकर के उसे सख्ती से जब पूछताछ की तो उसने घटना कारित करना, घटना में शामिल होना स्वीकार किया और साथ ही साथ अन्य आरोपियों के बारे में भी और मृतक के संबंध में भी उसने बेसिक जानकारी पुलिस को प्रोवाइड की। इसके पश्चात हमारे एडिशनल एस पी जरिया साहब, हमारे एस डी ओ पी स्लीमनाबाद अखिलेश और थाना प्रभारी स्लीमनाबाद अखिलेश दाहिया और साथ ही थाना प्रभारी उमरिया पान, थाना प्रभारी बाकल और उनकी पूरी टीम, लगभग लगभग तीन से चार टीमें हमने उत्तर प्रदेश के लिए वरिष्ठ अधिकारियों के मार्गदर्शन में उनके अनुमति से हमने रवाना की है। और इसके पश्चात जौनपुर, उत्तर प्रदेश और आसपास के जिलों में लगातार छापामारी की कार्रवाई करने के उपरांत हमने चार में से तीन आरोपियों को हम लोगों ने गिरफ्तार कर लिया है। इस घटनाक्रम में टोटल पांच आरोपी हैं, इसमें से एक स्थानीय है और चार उत्तर प्रदेश के हैं। उत्तर प्रदेश के चार आरोपियों में से एक आरोपी अभी भी हमारे गिरफ्त से दूर है, यद्यपि उसके पीछे हमारी टीम लगी हुई है और हमें पूरा विश्वास है कि शीघ्रता से उसको भी हम गिरफ्तार कर लेंगे।
सर अभिषेक अभिषेक तक पुलिस कैसे पहुंची?
जैसा कि मैंने आपको बताया कि पुलिस की अपनी तकनीक होती है, विवेचना करने के अपने तरीके होते हैं, जिसमें साक्ष्य संकलन, डिजिटल साक्ष्यों का संकलन और उन सभी का विश्लेषण करने के उपरांत जो है हम लोग आरोपियों तक, संदेहियों तक हम लोग पहुंचते हैं। जहाँ तक घटना क्यों हुई है इसके संबंध में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो इस घटना का जो मास्टरमाइंड है दीपक यादव, जो जौनपुर का रहने वाला है, वह मृतक का अभिन्न मित्र था और मृतक को वहाँ पे व्यापार व्यवसाय करने में भी उसने मदद की है। लेकिन मृतक की पत्नी के साथ संदीप यादव जो मृतक है उसकी पत्नी के साथ दीपक का अवैध संबंध लगभग डेढ़ दो सालों से चल रहा था और इस बारे में संदीप यादव को जानकारी थी। साथ ही साथ संदीप यादव अपने पत्नी और बच्चों को ठीक से उसका भरण पोषण नहीं करता था। इस कारण से मृतक जो दीपक यादव है वो काफ़ी आक्रोशित था और लगातार इस बात को लेकर के उसके बीच विवाद होते रहते थे। इसी बात से व्यथित होकर के दीपक यादव ने यह तय किया कि वह मृतक को ठिकाने लगाएगा और उसी के घर के पास जौनपुर का ही रहने वाला सत्येंद्र, जो कि पुराना बदमाश है, और उसका एक सहयोगी जो एक अपचारी बालक है, इन लोगों के साथ मिलकर के इसने पहले तो घटनास्थल की रेकी की, क्योंकि सत्येंद्र का रिश्तेदार अभिषेक है जो घुघरी में निवास करता है, और इस रेकी के उपरांत उन्होंने तय कर लिया कि जो जिसको आहत करना है उस व्यक्ति को यहाँ लेके हमें आना है मैहर घुमाने के बहाने, और इसके उपरांत इसकी यहाँ पे हत्या कर देनी है। और ठीक अपने प्लान के मुताबिक उसने मृतक को फोर व्हीलर में बिठा करके, आनंद यादव नामक एक युवक के फोर व्हीलर में बिठा करके वो यहाँ तक लेके आए हैं। उसको रास्ते में भी भरपूर शराब पिलाई है, घटनास्थल पर भी शराब का सेवन किया जाना पाया गया है और उसके उपरांत शराब के नशे में जब मृतक बेसुध हो गया, खड़े होने की भी स्थिति में जब वो नहीं था, तो पत्थर पटक करके उसकी वहीं पे हत्या कर दी गई। तत्पश्चात पेट्रोल छिड़क करके उसको आग से जलाने की भी कोशिश हुई ताकि मृतक की पहचान छुपाई जा सके। कुल मिलाकर के इरादा यह प्रतीत होता है, चूँकि मृतक और आरोपी सभी बाहर के रहने वाले थे, उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे, यहाँ से सैकड़ों किलोमीटर दूर के निवासी थे, तो ऐसा इन लोगों का इन लोगों की मंशा रही होगी कि अगर इसकी पहचान छुपा दी जाए तो पुलिस हम तक नहीं पहुंच पाएगी। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पुलिस अपने कार्य में दक्ष है, पुलिस के पास ऐसी सारी तकनीकें हैं और हम लोग साक्ष्य संकलन करने, उसका विश्लेषण करने और जो हमारी पेशेवर तकनीक है उसमें हम लोग सभी रूप से हम लोग हमारी जो बेस्ट से बेस्ट कोशिश होती है कि हम आ, सभी अपराधियों को पकड़े, उनको सलाखों के पीछे लाएं और माननीय न्यायालय के समक्ष उनको प्रस्तुत करें ताकि उनके किए गए अवैध कृत्य की का उन्हें पर्याप्त दंड मिल सके।
सर, आरोपियों का मृतक की पत्नी से संबंध रहा, तो क्या उसकी पत्नी की भी कोई संलिप्तता है?
नहीं, अभी ऐसा कुछ प्रतीत नहीं हुआ है। अभी चूंकि छानबीन जारी है, पत्नी से भी बातचीत की गई है, लेकिन ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा है कि पत्नी को इस घटना के बारे में कोई प्राथमिक रूप से जानकारी रही है।
सर जो दीपक यादव है वो मतलब उसके अवैध संबंध है, उसने सर क्या हत्या के लिए पैसा पैसा दिया था सर?
हाँ, जैसा कि इस मामले में जो आरोपी हैं उनसे जब पूछताछ की गई है उसमें यह बात सामने आई कि सत्येंद्र को पैसे की लालच में उसको अपने पक्ष में दीपक ने किया था और एक लाख रुपए में हत्या करने की बात सामने आई है, जिसमें से एडवांस के दस हजार रुपए दीपक द्वारा सत्येंद्र को पेड भी किए।
तो सर इनके खिलाफ कुछ पुराने मुकदमे भी हैं सर, क्या पुराने आरोपी भी?
सत्येंद्र के बारे में जैसा मैंने आपको बताया, सत्येंद्र जौनपुर का रहने वाला है, पेशेवर अपराधी है, तो इसके खिलाफ जौनपुर में और आसपास के थानों में भी अपराध दर्ज हैं, जिसमें मारपीट के, चोरी के, अवैध शस्त्रों के ऐसे मुकदमे अभी सामने आए हैं। अभी और उत्तर प्रदेश की पुलिस से संपर्क स्थापित करके हम और जानकारी जो है प्राप्त करेंगे और इसके बारे में आपको अलग से प्रेषित किया जाएगा।